नमस्कार, मैं एकता और आज मेरा टॉपिक है evolution of print media. Print media नाम आपको बहुत बड़ा लग रहा होगा, बट आप इसे आसानी से अब समझ पाएंगे कि Print Media होता क्या है। यह ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ किसी भी सूचना या संदेश को लिखित माध्यम से एक स्थान से दूसरे स्थान तक जो पहुंचाने का कार्य करता है वह Print Media कहलाता है। जैसे अखबार, हाँ जी आप समझ गए। अब अखबार एक Print Media है। पत्रिकाएं, यानी मैं इसका आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। न्यूज़पेपर के साथ काफ़ी बार या फिर मंथली या फिर वीकली कोई मैगजीन आती है, रूपायन, अमर उजाला, अमर उजाला के साथ एक रूपायन आती है जो एक मैगजीन है, यानी वह एक Print Media है। यानी जहां समाचार पत्र और पत्रिकाएं आए वह Print Media कहलाता है। Print Media कई भाषाओं में है और केवल समाचार पत्र तक ही सीमित न होकर यह बहुत सारे पत्रों में भी है। स्वतंत्रता आंदोलन में सेनानियों की बातों को जनता तक पहुंचाने में अखबार का सबसे अहम रोल माना गया है। उस समय मात्र समाचार पत्र ही जनता तक अपनी बात रखने का सबसे बेहतर और सबसे अच्छा माध्यम था। यही कारण है कि Print Media का अतीत यानी पास्ट बहुत शानदार रहा। वर्तमान में भी Print Media अपना दायित्व बखूबी से निभा रहा है। समय के साथ इसमें बहुत से बदलाव भी आए, यानी इतने बदलाव आने के बाद भी आज भी Print Media सबसे सरल और सस्ता है। इसके कारण ही यह लोगों की पहली पसंद बन चुका है। अगर हम देखें, Print Media लोगों पर एक अपना सबसे गहरा प्रभाव डालता है। Print Media की पहुंच अधिक लोगों तक होती है। इसी कारण पूरब से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण तक ही Print Media छाया हुआ है। जैसे दैनिक जागरण, हिंदुस्तान, दैनिक भास्कर, राजस्थान पत्रिका, अमर उजाला पत्रिका, प्रभात खबर, नव भारत टाइम्स, हरिभूमि, पंजाब केसरी, यह सभी भारत में प्रकाशित होने वाले दैनिक समाचार पत्रों के नाम हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं कि Print Media के प्रकार क्या होते हैं। समाचार पत्र, न्यूज़पेपर्स, समाचार पत्रिकाएं, न्यूज़ लेटर्स या मैगजीन, बैनर या फिर लेटर्स या पोस्ट कार्ड। पर सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो है हमारी किताबें यानी बुक्स। हम जो बुक्स पढ़ते हैं वो सभी Print Media का ही एक माध्यम है। अब तक तो आप जान ही चुके होंगे कि Print Media होता क्या है। चलो अब हम बात करते हैं कि Print Media की उत्पत्ति कब और कैसे हुई। ऐतिहासिक रूप से Print Media का जन्म राजाओं द्वारा लिखित घोषणा के प्रचार और प्रसार के साथ हुआ, परंतु हम अच्छे से यह नहीं कह सकते कि वह Print Media ही था।
हालाँकि पहले भी मीडिया की उपस्थिति थी, लेकिन पांडुलिपियों के साथ अधिक लोगों तक सूचना का प्रचार यानी प्रसार संभव नहीं था, क्योंकि लिखित सूचनाओं को मौखिक रूप से पढ़कर जनसमूह को सुनाने का प्रचलन था। यानी उस समय में राजाओं द्वारा कोई भी खबर लिखित रूप में दी तो जाती थी, परंतु वहाँ पर हर कोई शिक्षित नहीं था। इसलिए वहाँ के जो राजा के राजदूत होते थे, वे जगह जगह जाकर उन सूचनाओं को पढ़कर सुनाते थे। विश्व में Print Media की उत्पत्ति का श्रेय जर्मनी को जाता है। जर्मनी के ओसवर्ग टाउन में सन 1909 में प्रथम मुद्रित समाचार पत्र अविश्लेषण ऑर्डर जिटुंग छपने के साथ ही Print Media यानी समाचार पत्र का प्रचलन शुरू हो गया। अब हम आगे बढ़ते हुए जानते हैं कि Print Media का विकास कैसे हुआ। सन 1980 तक केवल जर्मनी के बर्लिन शहर से ही 55 से अधिक समाचार पत्रों का प्रकाशन होने लगा। अमेरिका में भले ही Print Media का अस्तित्व देर से आया हो, फिर भी लगभग 17 से 4 ईस्वी में था, लेकिन वहाँ इसका विकास बहुत तेजी से हुआ। 1830 में अमेरिका में छपने वाले समाचार पत्र और पत्रिकाओं की संख्या 1200 से 300 तक थी। Print Media के तेजी से विकास का एक मुख्य कारण विश्व युद्ध का माहौल भी था, क्योंकि उस समय एक पक्ष यह जानना चाहता था कि दूसरे पक्ष में क्या हो रहा है और विभिन्न देशों की सरकारें भी Print Media का ही सहारा ले रही थी। भारत में मीडिया का विकास तीन चरणों में हुआ। पहले दौर की नींव 19वीं सदी में उस समय पड़ी जब मीडिया दो ध्रुवों में बंट चुका था। उसका एक हिस्सा तो औपनिवेशिक शासन का समर्थक निकला और दूसरे हिस्से ने स्वतंत्रता का झंडा बुलंद करने वालों का साथ दिया। भारत समेत विश्व भर में क्रांतियों, आंदोलनों और अभियानों आदि में Print Media ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। भारत में पहला अखबार सन 1780 में जेम्स ऑगस्टन हिक्की ने बंगाल गैजेट के नाम से प्रकाशित किया। इसके बाद तो भारत में संचार के क्षेत्र में क्रांति सी ही आ गई और एक के बाद एक अखबार प्रकाशित हुए। इंटरनेट के परिचय से पूर्व लोगों के लिए अखबार ही जानकारी का स्रोत था। सन 1826 में हिंदी का पहला अखबार उदंत मार्तंड आया। आज़ादी से पूर्व जितने भी अखबारों का प्रकाशन शुरू हुआ, उन सभी में ब्रिटिश सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाने की बात भी कही जाती थी। लोगों को ब्रिटिश सरकार की दमनकारी नीतियों के बारे में बताया जाता था। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अखबारों का पैटर्न बदला और अब अखबारों में सभी क्षेत्रों की खबरों को महत्व दिया जाने लगा।
अखबार अब to educate, to entertain, to inform के सिद्धांत पर चलने लगे। क्या यह बात सच है कि Print Media का धीरे धीरे पतन हो रहा है? तो जानिए, आंकड़ों को देखने के बाद कोई भी व्यक्ति यह नहीं कह सकता कि अखबारों का पतन हो रहा है। इलेक्ट्रॉनिक, वेब, सोशल आदि मीडिया उपलब्ध होने के बाद भी Print Media के इतना पॉपुलर होने के पीछे कई कारण हैं, जिनमें लोगों का शिक्षित होना सबसे मुख्य कारण है। जहां विकसित देशों में अखबारों के प्रति लोगों का रुझान घट रहा है, वहीं भारत में इसके विपरीत Print Media का प्रसार और भी बढ़ रहा है। सन 2011 की जनगणना के अनुसार हमें यह पता चलता है कि भारत में साक्षरता दर बढ़ी है 2001 की तुलना में। भारत में लोग शिक्षित हो रहे हैं, साथ ही साथ उनमें पढ़ने और जानने की उत्सुकता बढ़ रही है, जिसके कारण भारत में Print Media का प्रसार और भी ज़्यादा बढ़ रहा है। अंत में मैं बस यही कहना चाहती हूँ कि Print Media का भविष्य अभी बेहतर है और इस Print Media का भविष्य हिंदी और क्षेत्रीय भाषाई पत्रिकाओं पर निर्भर करता है। आज भी लोग किसी भी खबर की सत्यता को जानने, विस्तृत जानकारी प्राप्त करने और जागरूकता बढ़ाने में अखबार का सहारा लेते हैं। Print Media भले ही बहुत ही सीधा यानी धीमा माध्यम है, परंतु यह आज के कंप्यूटर के युग में यह प्रगति भी कर रहा है। इन सब बातों के आधार पर कहा जा सकता है कि Print Media का भविष्य बहुत ही उज्जवल है। इसी के साथ मैं अपने इस टॉपिक को अब ख़त्म करती हूँ। धन्यवाद। मैं एकता, जेएमसी न्यूज़।